कुछ लोग योग गुरु भी कहते हैं तो कुछ लोग उनको बिजनेस गुरु भी कहते हैं, लेकिन मैं दोनों बातों से इत्तेफाक नहीं रखता। बात चल रही है BABA RAMDEV की। आज जो अपडेट सामने आया है एक वेब पोर्टल के थ्रू, उससे मैं अपडेट आपको दे रहा हूं। उसमें patanjali को काफी नुकसान हुआ है। पांच साल में पहली बार उसकी बिक्री गिरी है और मुनाफा भी उसका आधा हुआ है। तो सवाल यह है कि क्या वाकई जनता जाग गई है? तो इसका जवाब है कि अभी तक नहीं जागी है, अभी और 50 साल लगेंगे। और कोइंसिडेंस वाली बात तो यह है कि अमित शाह भी कह चुके हैं कि हमारी पार्टी यानी कि भाजपा और 50 साल सत्ता में रहेगी, हमें कोई नहीं हरा सकता। अहंकार है कि विश्वास है, इसमें अंतर करना आपको सीखना है। बहरहाल अभी यह जान लीजिए कि patanjali का जो प्रॉफिट है और जो सेल है क्यों आधे पर आकर के लटक गए। इसके कुछ पीछे कुछ कारण हैं, जैसे कि जीएसटी नामक एक जिंद है जो प-, patanjali का पीछा छोड़ने का नाम नहीं ले रहा। उसी की वजह से मार्च 2018 में बिक्री थोड़ी नहीं बल्कि 10% गिर करके 8,178 करोड़ रुपए पर रह गई। मार्च 2013 के बाद ये पहला मौका है जब लगातार ऊंचाई की तरफ बढ़ रही रामदेव की कंपनी को नीचे का रास्ता देखना पड़ा। जीएसटी के लागू होने के बाद patanjali के डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क पर काफी असर पड़ा और वो टूट गया। दुकानों तक सामान नहीं पहुंचा। अब दुकान तक सामान नहीं पहुंचेगा तो सेल्स में भी कमी आएगी। मैंने आपको बताया था पहले अपने वीडियो में कि BABA RAMDEV ने 2017 में दावा किया था कि patanjali का जो टर्नओवर है वो अगले 3 से 5 साल में 25,000 करोड़ तक पहुंच जाएगा या उसको पार कर जाएगा। लेकिन patanjali की कमाई 10% से घट करके घट चुकी है और 8100 करोड़ रुपए, रुपए पर ही रह गई है। और एक बात और, international research group Credit Suisse की एक कुछ दिन पहले एक रिपोर्ट आई थी, उस रिपोर्ट पे आपने गौर किया कि नहीं किया मुझे पता नहीं, जिसके मुताबिक patanjali के जो ज्यादातर जो प्रोडक्ट हैं एचयूएल और डाबर के मुकाबले टिक नहीं पा रहे हैं। और जब से एचयूएल और कॉलगेट जैसी कंपनियों ने हर्बल प्रोडक्ट अपने मार्केट में उतार दिए हैं, तब से उनकी सेल्स तेजी से बढ़ रही है एज कंपेयर टू patanjali. आप मान लीजिए कि आप अपने मॉम डैड के साथ बैठकर के एक debate देख रहे हैं, उस दौरान आपको सिर्फ एक शब्द आपको सुनाई देता है, भड़वागिरी बंद करो, धंधे पर बैठ जाओ। तो सुनकर के आप पहले या तो चैनल बदलेंगे, अगर आप चैनल नहीं बदलते हैं तो आप जानने के इच्छुक रहेंगे कि news एंकर का रिएक्शन इस पे क्या आने वाला है, उसका, उसको आप लोग देखना चाहेंगे, अब वो क्या बोलेगी और क्या होने वाला है। लेकिन इस वीडियो के क्लिप जो मैं आपको दिखाने वाला हूं उसको गौर से देखिएगा कि एक news एंकर और विधायक में क्या कुछ अंतर रह गया या नहीं।
से कह रही हूँ सर, बिल्कुल बोलिए ना सर, अरे बोलिए ना, हम भी तो पता लगे।
ये भड़वागिरी करना बंद कर दो चैनल में बैठ के। अरे धंधे में बैठ जाओ,
आप, आपको शर्म नहीं आती है क्या? आपको शर्म नहीं आती है?
बातें कर रहे हैं,
आपको शर्म, ये दलाली जो आप कर रहे हैं ना, सुनिए, बिल्कुल चुनौती से कह रही हूँ।
कुछ का कुछ बोले जा रहे हैं।
हूँ, ये जो दलाली आप कर रहे हैं राजनीति की, ये ये जो दलाली आप राजनीति की कर रहे हैं, मुँह पे जनता तमाचा मारेगी आपको, तमाचा मारेगी।
अरे दलाली कर रहे हैं यहाँ बैठ के। भाजपा के दलाली कर रहे हैं यहाँ बैठ के, यहाँ बैठ के।
वोट लेने आने के लिए मुँह नहीं बचा आपका, आप वोट नहीं मांग सकते।
पूरे पूरे समाचार तंत्र को आप लोगों ने धंधे बिठा दिया है।
अरे सर, धज्जियाँ उड़ जाती है आपके चुनावों में, चुनाव लड़ने की आपकी औकात नहीं है, आप जनता के बीच में मुँह नहीं दिखा सकते, आप बात कर।
अरे आप क्यों कहते नहीं है?
फिर सोमनाथ भारती, जो कि आम आदमी पार्टी के विधायक हैं, सुदर्शन news की महिला एंकर्स ने अरविंद केजरीवाल पर मिर्च पाउडर फेंकने को लेकर के एक सिंपल सा एक सवाल पूछा। बातचीत के दौरान इन्होंने उन्होंने कहा कि दिल्ली की जनता आम आदमी पार्टी से बेहद नाराज है और उनसे गुस्सा है। लेकिन इसी बीच सोमनाथ भारती अपना आपा खो बैठे और एक महिला एंकर के लिए एक दलाल, भड़वागिरी और धंधे जैसे शब्दों का उन्होंने इस्तेमाल किया, जो कि बहुत ही गलत है अकॉर्डिंग टू मी। भारती से बातचीत के दौरान महिला एंकर भी काफी गुस्सा हो गई, उत्तेजित हो गई और अपना भी आपा वो खो बैठी, वो भी मर्यादा को भूल बैठी कि वो ये चीज भूल गई कि वो एक news एंकर हैं। उन्होंने पूरी आम आदमी पार्टी को ही लपेट लिया और कहा कि पूरी आम आदमी पार्टी के विधायक पर टिप्पणी करते हुए उन्होंने कहा कि एक भी विधायक की औकात नहीं कि वो हमारे चैनल पर आकर के सवालों के जवाब दे सके। अगर सोमनाथ भारती इससे पहले कई बार विवादित बयान दे चुके हैं, इसके चलते उन्हें जेल भी जाना पड़ा। अब इस चैनल को खुद डिसाइड करना चाहिए था कि उनको अपने चैनल पे उनको बुलावा या इनविटेशन भेजना चाहिए था या नहीं। जो व्यक्ति बार-बार शब्दों की मर्यादा को लांघता है तो उसे अपने news शो में क्यों इन्वाइट करते हैं, सवाल निशान है। और एंकर की बात रही, और मैं कहूं तो एंकर अपने इस बात को बेहतर तरीके से समझा सकता था, बता सकता था, तो मैं कहूं कि अपरिपक्वता साफ-साफ दिखाई दी। तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए कि शब्दों की मर्यादा किसने लांघी और कैसे। तीन मार्च तक बंद हो सकते हैं आधे से ज्यादा एटीएम। जो एटीएम बंद होने वाले हैं उसमें ज्यादातर आपका ग्रामीण इलाका है, गांव गांव है। ऐसे में कैश की भारी कमी भी हो सकती है, जिसकी वजह से ग्रामीण की जो अर्थव्यवस्था है उस पर एक बहुत बुरा असर पड़ सकता है। इस समय देश में तकरीबन दो दशमलव तीन आठ लाख मशीनें हैं और इनमें से आधी बंद हो हो सकती है। एटीएम उद्योग परिसंघ ने बुधवार को एक अपना स्टेटमेंट दिया था। बयान में उन्होंने कहा कि एटीएम के बंद होने से हजारों रोजगार प्रभावित होंगे। पहले से कंट्री में नहीं है, देश में नहीं है, फिर प्रभावित होंगे। इन आंकड़ों में करीब एक लाख बैंक शाखाओं से हट करके लगाए गए एटीएम भी शामिल होंगे। अब ये नौबत क्यों आई, ये सवाल आपके मन में पनपा होगा। अगर रिपोर्ट की माने तो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर को और बेहतर बनाने के, के लिए तथा और जो करेंसीज उसमें डालने के लिए कैसेट को अदला बदली की जाएगी और व्यवस्था समेत हाल ही में जो बदलाव किए गए हैं उससे एटीएम का काम नहीं कर पाएगा पुराने तौर तरीके से, इसलिए उसको शट डाउन करना पड़ेगा।
लोगों से पूछा जाए कि चुनाव किस पर होना चाहिए, EVM या बैलेट पेपर पे, तो लोग ज्यादातर सहमति बनेगी बैलेट पेपर पे। लेकिन सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया है उससे हो सकता है कि आपको निराशा हाथ लगे। EVM की जगह बैलेट पेपर से आने वाले विधानसभा और लोकसभा चुनाव कराने की जो मांग की जाने वाली याचिका थी उसको सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया है। न्याय भूमि नाम के एनजीओ ने अपनी याचिका एक पिटीशन फाइल की थी। सुप्रीम कोर्ट से मांग की कि EVM का दुरुपयोग कर एक दल के पक्ष में चुनाव को किया जा सकता है, इसीलिए आगामी लोकसभा और विधानसभा चुनाव बैलेट पेपर से कराए जाए। और सुप्रीम कोर्ट ने एनजीओ की दलील को ना मानते हुए याचिका को खारिज कर दिया, उनके पिटीशन को ही इनवैलिड करार दिया। याचिका में सुप्रीम कोर्ट से पाँच राज्यों में विधानसभा चुनाव और अगले साल होने वाले 2019 में लोकसभा चुनाव में EVM की जगह बैलेट पेपर के जरिए मतदान करने के संबंधी आदेश चुनाव आयोग के जा, जारी करने की मांग की गई थी। रंजन गोगोई की अध्यक्षता वाली पीठ ने एनजीओ न्याय भूमि की इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन EVM के दुरुपयोग की आशंका और निष्पक्ष चुनाव कराने का उनका उपयोग नहीं किए जाने की दलील को नहीं माना। विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO world health organisation की एक ताजा रिपोर्ट के मुताबिक 2017 में पूरी दुनिया के सामने आया maleria के कुल मामलों में 80 फीसदी मामले भारत में हैं और 15 फीसदी मामले आपके अफ्रीकी देश में है। भारत में तकरीबन 1.25 अरब लोग मच्छर से होने वाले इस बीमारी की चपेट में आने की कगार पर थे, लेकिन भारत एकमात्र ऐसा देश है जहां 2016 के मुकाबले 2017 में maleria के मामले में कमी आई है। इस रिपोर्ट के मुताबिक भारत में तकरीबन 1.25 अरब लोगों को maleria की चपेट में आने का खतरा था, लेकिन भारत उन देशों में से है जिन जिसने इलाज में होने वाली असफलता के बढ़ते स्तर का पता लगाने के बाद अपने इलाज संबंधी नीतियों में बदलाव किया। उसका नतीजा यह है maleria के मामले में कमी आई है। पाकिस्तान में स्थित करतारपुर साहिब गुरुद्वारे को लेकर भारत सरकार ने आज एक बहुत बड़ा ऐलान कर दिया। पंजाब में गुरदासपुर से लेकर के अंतरराष्ट्रीय सीमा तक मोदी सरकार एक स्पेशल कॉरिडोर बनाएगी, जिससे करतारपुर साहिब जाने वाले श्रद्धालुओं को काफी फायदा होने वाला है। अभी केंद्र सरकार ने इसका ऐलान किया ही था कि इसका श्रेय लेने के लिए राजनेताओं में बयानबाजी शुरू हो गई, जो कि अक्सर राजनीति में होता आया है। सिग्नेचर ब्रिज की तरफ देख ले, चाहे दूसरे आपको एग्जाम्पल पता है। पंजाब सरकार में एक मंत्री और कांग्रेस नेता नवजोत सिंह सिद्धू के पाकिस्तान दौरे के बाद से ही भारतीय राजनीति में करतारपुर साहिब को लेकर के चर्चा शुरू हो गई थी, डिबेट भी होने लगे थे। केंद्र सरकार के ऐलान के बाद सिद्धू ने ट्वीट कर मोदी सरकार का आभार व्यक्त किया। उन्होंने लिखा कि इस फैसले से दोनों देशों के बीच शांति का संदेश जाएगा। दोस्तों ये थी पूरी खबर, आपको कैसी लगी मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि स्टे अपडेटेड, स्टे एजुकेटेड। जय हिंद, वंदे मातरम, नमस्कार।